हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा Laravel course से रिलेटेड 17 tutorial है और इस वीडियो कोर्स में आप सीखने वाले हैं Laravel का एक टॉपिक जिसका नाम है seeders. देखिए, जब भी हम Laravel की हेल्प से डाटाबेस की कोडिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें यहाँ पर मॉडल्स को सीखना होता है और मॉडल्स पे काम करने के लिए हमें कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होता है, जिसमें सबसे पहला स्टेप होता है डाटाबेस को क्रिएट करना। दूसरा स्टेप होता है डाटाबेस की माइग्रेशंस को क्रिएट करना। माइग्रेशन से मेरा मतलब है कि डाटाबेस के अंदर tables को क्रिएट करना, जैसे कि हम अपनी तीन वीडियोस में देख भी चुके हैं। उसके बाद एक स्टेप आता है जिसे हम कहते हैं सीडिंग। सीडिंग का मतलब होता है कि जो भी हमने सेकंड स्टेप में tables क्रिएट किए उसके अंदर एक टेम्परेरीली या कोई एक फेक डाटा डाल देना। मतलब कि जब भी हमने अपने सॉफ्टवेयर पर टेस्टिंग करनी है तो हमें कुछ इनिशियल डाटा चाहिए होता है, उसी को हम कहते हैं सीडिंग। इसके बाद हमारा लास्ट स्टेप होता है मॉडल, मतलब कि हम मॉडल की एक फाइल बनाते हैं और उस पर डाटाबेस की कोडिंग करते हैं। तो जो पहले दो स्टेप्स हैं, फर्स्ट और सेकंड स्टेप्स, ये हम अपनी तीन वीडियोस में पहले देख चुके हैं और इस वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले हैं सीडिंग के बारे में। मतलब कि जो हमने माइग्रेशन से tables को बनाना सीखा था, अब उसके अंदर हम यहाँ पर कुछ इनिशियल डाटा भी डालेंगे। तो देखिए, जब भी हम Laravel की हेल्प से यहाँ पर डाटाबेस के tables के अंदर कोई भी डाटा डालना चाहते हैं तो Laravel हमारे को यहाँ पर दो तरीके देता है। सबसे पहला तरीका होता है seeder और इसके बाद दूसरा जो तरीका आता है उसे हम कहते हैं फैक्ट्री। देखिए, जो ये दोनों तरीके हैं, इनका काम करने का तरीका जो है ऑलमोस्ट सेम है। दोनों में सेम ही काम होता है कि हम अपने डाटाबेस के टेबल के अंदर डाटा डालते हैं और दोनों में जैसे कोडिंग करनी होती है वो भी लगभग सेम ही होती है। मगर Laravel ने यहाँ पर ये दो तरीके अलग अलग इसलिए बनाए हैं। देखिए, उनका कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो seeder है उससे हम अपने डाटाबेस के अंदर रियल डाटा डालते हैं। रियल डाटा से मेरा मतलब जो एक्चुअल डाटा जो हम अपनी वेबसाइट में यूज करेंगे। जैसे मान लीजिए हमने एक ई कॉमर्स की वेबसाइट बनाई है और उसको हम अपने क्लाइंट को देते हैं और वो जैसे रहता है यूएस में, तो यूएस के कुछ सिटीज हैं और स्टेट्स हैं, तो वो चाहता है कि जब भी मेरे को वेबसाइट मिले तो उसमें ये इनिशियल स्टेट्स और सिटीज के जो नेम है और जो उनके जिप कोड होते हैं वो ऑटोमेटिकली पहले से ही फिल आ रहे हों। तो ये सारा काम हम करते हैं seeder की हेल्प से। और जब भी हम अपनी वेबसाइट को बना रहे होते हैं, मतलब कि डेवलपमेंट फेज में होती है, तब हमारे को यहाँ पर कुछ एक फेक डाटा डालना होता है। तो उसके लिए हम यहाँ पे यूज करते हैं फैक्ट्री को। यहाँ पे मैं आपको एक चीज और भी बताना चाहता हूँ, यहाँ कुछ जरूरी नहीं है कि आप फैक्ट्री की हेल्प से ही फेक डाटा डालेंगे। बहुत सारे डेवलपर्स ऐसे हैं वो सिर्फ seeder को ही यूज करते हैं, रियल डाटा डालने के लिए भी और फेक डाटा डालने के लिए भी। मगर यहाँ पे जो Laravel है वो हमारे को एक सेकंड वे भी देता है जिसे हम कहते हैं फैक्ट्री। तो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं seeder के बारे में और इससे नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे फैक्ट्री के बारे में। तो ये देखते हैं कि जब भी हमें seeder की हेल्प से डाटा डालना होता है तो हम कैसे डालेंगे। देखिए, जब भी हमें seeder की हेल्प से यहाँ पर अपने डाटाबेस के अंदर कोई भी डाटा ऐड करना होता है तो वहां पर हमारे को कुछ स्टेप्स फॉलो करने होते हैं। सबसे पहला स्टेप होता है कि हमें यहाँ पर अपनी एक मॉडल की एक फाइल बनानी होती है।
और मॉडल की फाइल बनाने के लिए हमारे पास यहाँ पे कमांड आती है PHP artisan make colon model और उसके बाद मॉडल का नेम। देखिए जो भी मॉडल का नेम होता है उस पर आपको मेन ध्यान देना है। देखिए जैसे हमने यहाँ पर लिया स्टूडेंट, हमने ये नाम क्यों लिया? क्योंकि हमारे डाटाबेस के अंदर जो टेबल का नाम है वो है स्टूडेंट्स और वो एक प्लूरल नेम है क्योंकि उसमें एस आ रहा है, तो हमें यहाँ पर सिंगुलर नेम लेना है, यहाँ पर एस नहीं लगाना। बिल्कुल सेम नाम का ही आपको यहाँ पर अपनी मॉडल की फाइल बनानी होती है। और जब हम अपने seeder के अंदर काम कर रहे होते हैं तो हमें यहाँ पर मॉडल की फाइल के अंदर जाके कोई कोड नहीं करना होता, ये जस्ट हमें बना के रख देनी है। और इसके बाद हमारे को बनानी होती है अपनी एक seeder की फाइल। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे आर्टिसन की कमांड आती है PHP artisan make seeder और seeder के बाद आप अपने फाइल का नेम देंगे। यहाँ पर भी आपको नाम देते समय एक चीज का ध्यान रखना है, जो भी आपके डाटाबेस के टेबल का नाम है, जैसे मान लीजिए हमारे डाटाबेस के टेबल का नाम है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आपको सिंपल लिखना है स्टूडेंट, एस नहीं लगाना, और उसके बाद यहाँ पर seeder भी लिखना है। अगर आप seeder नहीं लिखेंगे तब भी काम नहीं होगा पूरा। तो सबसे पहले आपके डाटाबेस का नाम, जैसे स्टूडेंट्स है तो यहाँ पे आएगा स्टूडेंट और उसके बाद seeder. ऐसा करने से होगा क्या, हमारे पास एक seeder नाम का एक फोल्डर होता है डाटाबेस फोल्डर के अंदर, और उसी के अंदर इस नाम की फाइल बन जाएगी स्टूडेंट seeder डॉट PHP। इस फाइल के अंदर आपको अपने आप ऑटोमेटिकली एक क्लास बनी मिलेगी जिसपे लिखा होगा स्टूडेंट seeder, जो कि आपने यहाँ पर कमांड में नाम दिया था वही सेम नाम ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। ये क्लास क्या करती है, ये एक्सटेंड करती है seeder नाम की क्लास को। ये seeder नाम की क्लास Laravel के अंदर ऑटोमेटिकली बनी हुई है और इसी क्लास के अंदर आपको यहाँ पर एक इनबिल्ट फंक्शन भी मिलता है जिसको हम कहते हैं रन। ये एक पब्लिक फंक्शन होता है जिसके आगे लिखा हुआ वॉइड। वॉइड का मतलब होता है कि ये फंक्शन कुछ रिटर्न नहीं करेगा, इसके अंदर जो हमने काम बोला है सिर्फ वही करेगा, मगर लास्ट में ये कुछ रिटर्न नहीं करेगा। और इसी के अंदर हम अपना कोड करते हैं। देखिए कोड करने से पहले आपको यहाँ पर जो हमने अपनी मॉडल की फाइल बनाई है जैसे स्टूडेंट नाम से, इस फाइल को सबसे पहले ऊपर इंक्लूड करना होता है। जैसे मैंने यहाँ पर किया है यूज ऐप मॉडल्स, ये हमारा फोल्डर का नाम है और उसके अंदर फाइल का नाम है स्टूडेंट, जो कि हमारी स्टूडेंट नाम की क्लास भी है। उसके बाद आप इस क्लास को कहीं पर भी यूज कर सकते हैं इस फंक्शन के अंदर। तो देखिए जैसे हमने अभी के टाइम पे सिर्फ यहाँ पर एक डाटा डालना है अपने टेबल के अंदर जिसका नाम है स्टूडेंट्स, तो उसके लिए हम यहाँ पर इसी क्लास को यूज करेंगे स्टूडेंट क्लास को, और उसके बाद उसका मेथड यूज करेंगे क्रिएट। देखिए जब भी हम डाटाबेस के अंदर हम काम करते हैं तो हम चार ही तरीके के काम कर सकते हैं, या तो उसमें डाटा क्रिएट करते हैं, या रीड करते हैं, या अपडेट या डिलीट, जिसको हम क्रूड भी कहते हैं। तो अगर आप यहाँ पर डाटाबेस के किसी टेबल के अंदर डाटा डालना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पर क्रिएट मेथड को यूज करेंगे और उसके अंदर राउंड ब्रेसेस के बाद यहाँ पर लगाएंगे आप स्क्वेयर ब्रेसेस, और इसी के अंदर हमारे को यहाँ पर अपना डाटा डालना होता है। मान लीजिए हमारे स्टूडेंट्स नाम का टेबल है, उसमें तीन कॉलम है, आईडी, नेम और ईमेल। जो आईडी है वो है प्राइमरी की, जो ऑटो जनरेटेड कीज जनरेट करता है। इसके अलावा हमारे पास जो दो कॉलम्स है नेम और ईमेल, उनकी वैल्यू हमारे को यहाँ पर डालनी पड़ेगी कुछ इस तरह से। जैसे मैंने ले लिया नेम और उसके बाद एरो ऑपरेटर और उसके बाद उसकी वैल्यू। इसी तरह ईमेल नाम का कॉलम है, नेम आपको वही लेना है जो आपने अपने टेबल के अंदर नाम लिया है, और उसके बाद हमारे पास ये उसकी ईमेल आ जाएगी। जैसे ही हमारा ये वाला काम कंप्लीट हो जाता है, मतलब कि जोन सा भी हमें डाटा डालना है अपने टेबल में, उसके बाद हमारे को बताना होता है कि हमारे को कौन कौन सी seeder की फाइल को रन करना है। देखिए जैसे अभी हमने यहाँ पर एक फाइल बनाई है स्टूडेंट seeder, हो सकता है आपने बहुत सारी फाइल्स बना रखी हो अलग अलग टेबल्स के लिए, तो उसमें से कौन सी फाइल रन करनी है उसके लिए हमारे को यहाँ पर अपना फोर्थ स्टेप लेना होता है। देखिए फोर्थ स्टेप में हमारे को क्या करना है, हमारे पास जो seeder नाम का फोल्डर है उसी के अंदर हमारे को एक इनबिल्ट फाइल मिलती है जिसको हम कहते हैं database seeder dot P H P। ये फाइल पहले से ही होती है जब भी हम अपना Laravel इंस्टॉल करते हैं, और इस फाइल के अंदर जाके हमें बताना होता है कि हमें कौन कौन सी seeder की फाइल को रन करना है। तो उसके लिए हम कुछ इस तरह से कोड करेंगे। हम लिखेंगे डॉलर this call. Call क्या करता है, जितनी भी seeder की फाइल होती हैं जो भी हमने इसके अंदर डिफाइन करी होंगी उन सबको कॉल कर लेता है। जैसे कि अभी मैंने यहाँ पर स्क्वेयर ब्रेसेस के अंदर अपनी एक फाइल का नाम दिया जिसका नाम है student seeder colon colon class, क्योंकि स्टूडेंट seeder जो है वो एक क्लास है, जैसे कि आप यहाँ पे देख भी रहे हैं। तो इसी को मैंने यहाँ पर कॉल कर लिया और ये कॉल भी अपने आप नहीं होगी, इसको चलाने के लिए भी हमारे को यहाँ पर एक आर्टिसन की कमांड रन करनी होती है जो कि होता है हमारा फिफ्थ स्टेप। हमें कमांड लिखनी है P H P artisan D B, D B मतलब डाटाबेस, फिर उसके बाद कॉलन लगा के सीड। इस कमांड का मतलब है जो भी हमने seeders चलाने हैं उन सबको रन कर दे। इस कमांड की वर्किंग स्टार्ट कैसे होती है मैं बताता हूं आपको। सबसे पहले ये चेक करेगी कि डाटाबेस seeder के अंदर किस किस फाइल को कॉल किया गया है। जैसे हमने सिर्फ कॉल किया है स्टूडेंट seeder वाली फाइल को, तो ऑटोमेटिकली हमारी स्टूडेंट seeder वाली फाइल अपने आप रन हो जाएगी और उसके अंदर जो भी हमने क्रिएट किया होगा, मतलब कि जोन सा भी डाटा अपने डाटाबेस में डालना होगा, वो ऑटोमेटिकली उसी वाले टेबल के अंदर डल जाएगा जिसका भी हमने यहाँ पर क्लास यूज की थी मॉडल की। तो ये पांच स्टेप होते हैं। सबसे पहले आपको बनाना होता है अपनी मॉडल की फाइल, जो भी आपकी डाटाबेस की फाइल है बिल्कुल आपको नाम वही रखना है, बस लास्ट में एस नहीं लगाना। जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में देखा था, जब हम माइग्रेशन बना रहे थे, हम डाटाबेस क्रिएट करते थे, तो मैंने आपको बताया था कि डाटाबेस के टाइम पे आपको एस लगाना जरूरी है, मगर जब आप मॉडल बनाएंगे या seeder बनाएंगे तो वहां पर आपको लास्ट में एस नहीं लगाना। तो सबसे पहले हमने मॉडल की फाइल बनाई, फिर हमने seeder की फाइल बनाई, और seeder की फाइल के अंदर आकर हमने सबसे पहले इंक्लूड की अपनी क्लास, जिससे इस फाइल को पता लग जाएगा कि हमने किस मॉडल पे काम करना है, मतलब कि किस डाटाबेस पे। उसके बाद हम इस रन फंक्शन के अंदर आके अपनी क्लास को यूज करेंगे और उसके बाद उसका मेथड यूज करेंगे क्रिएट, क्योंकि हमें डाटा को इंसर्ट करना है। जैसे यहाँ पे क्रिएट नाम का मेथड है, इसी तरह हमारे पास और भी मेथड्स आते हैं जैसे इंसर्ट, अपडेट और डिलीट, जिसको हम अपनी आगे आने वाली वीडियोस में समझेंगे डिटेल में। और इसके बाद हम यहाँ पर एरे की फॉर्म में अपना डाटा यहाँ से पास कर देते हैं। अभी मैंने यहाँ से सिंगल डाटा पास किया है, मगर प्रैक्टिकल में मैं आपको मल्टीपल डाटास को कैसे पास करते हैं वो भी सिखाऊंगा। उसके बाद हमें बताना होता है यहाँ पर फोर्थ स्टेप, जिसके अंदर हम डाटा seeder वाली फाइल के अंदर अपनी seeder क्लास को कॉल कर लेते हैं और लास्ट में हमारे को ये कमांड चलानी है P H P artisan D B seed.
तो ये शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और देखते हैं कि कैसे हम डाटाबेस के अंदर अपने डाटा को सीड करते हैं। तो देखिए, प्रैक्टिकल को आगे शुरू करने से पहले सबसे पहले हमें यहाँ पर ओपन कर लेना अपना एग्जाम कंट्रोल पैनल और यहाँ पर ऑन कर लेना अपना माई सीक्वल को। यहाँ पर मैंने इसे भी स्टार्ट कर लिया और अपाची सर्वर को भी। इन दोनों के स्टार्ट हो जाने के बाद ही आप अपनी seeder का काम शुरू कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने अपना एडिटर ओपन कर लिया जिसका नाम है वी एस कोड और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा ये माइग्रेशन का फोल्डर आ रहा है। इसमें मैंने लास्ट वीडियो में यहाँ पर दो माइग्रेशन की फाइल्स बनाई थी, एक है स्टूडेंट टेबल और एक है लाइब्रेरीज टेबल। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ स्टूडेंट टेबल। ये देखिए, ये हमारा टेबल है जिसके अंदर चार कॉलम्स आ रहे हैं, आईडी, स्ट्रिंग, एक है नेम और एक है ईमेल जो नलेबल भी है और यूनिक भी है, और लास्ट में आ रहा है टाइम स्टैम्प। अब इसी टेबल के अंदर हम अपने डाटा को सीड करना चाहते हैं, मतलब कि अपने डाटा को इंसर्ट करना चाहते हैं। तो उसी के लिए मेरे को यहाँ पर अपने सीडिंग का काम शुरू करना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर अपनी मॉडल की फाइल बना लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं अपना ओपन करता हूँ टर्मिनल। सबसे पहले मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ। अब सबसे पहले मेरे को अपनी फाइल बनानी है मॉडल की। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे कमांड होती है P H P artisan make model और लास्ट में आपको देना होता है अपनी फाइल का नेम। आपको अपनी फाइल का नाम वही देना है जो आपके डाटाबेस के टेबल का नाम है। तो हमारे डाटाबेस के टेबल का नाम है स्टूडेंट्स, तो आपको बस लास्ट में एस नहीं लगाना। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने एंटर प्रेस किया और यहाँ पर हमारी मॉडल की फाइल बन चुकी है। आप देख सकते हैं ऐप फोल्डर के अंदर, मॉडल्स के अंदर ये यहाँ पे मैं आपको चेक भी करा देता हूँ। यहाँ जाएंगे आप ऐप फोल्डर में, यहाँ पे हमारे पास मॉडल्स का फोल्डर और इसी के अंदर हमारी ये फाइल भी बन चुकी है जिसका नाम है स्टूडेंट डॉट पी एच पी। अब इसके बाद हम अपनी यहाँ पर seeder की फाइल भी बना लेते हैं। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे कमांड आती है P H P artisan make seeder. ये देखिए, और इसके बाद मेरे को अपनी seeder की फाइल का नाम बताना है। तो देखिए, जो भी हमारा नाम होगा उसमें हमारे डाटाबेस की फाइल का नाम भी आएगा, जो कि हमारी मॉडल की फाइल का नाम भी है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मॉडल की फाइल का नाम रखा था स्टूडेंट, तो यहाँ पर भी मैं नाम रखूंगा स्टूडेंट seeder. ये देखिए, आपको डाटाबेस की फाइल के नाम के बाद यहाँ पे seeder जरूर लिखना है और जो स्टूडेंट है उसमें एस नहीं आएगा लास्ट में। अब इसके बाद मैंने यहाँ पर एंटर प्रेस किया और ये हमारी seeder की फाइल भी बन चुकी है। ये किस फोल्डर में बनी है? डाटाबेस का जो हमारा फोल्डर है उसके अंदर एक seeders नाम का फोल्डर है और उसी के अंदर हमारी ये वाली फाइल बनी है स्टूडेंट seeder डॉट पी एच पी। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हमारा डाटाबेस का फोल्डर है, इसी के अंदर यहाँ पर seeder नाम का फोल्डर है और यहाँ पे हमारे पास एक फाइल बन चुकी है स्टूडेंट seeder. इसके अंदर एक फाइल डिफॉल्ट ही मिलती है हमारे को जिसका नाम होता है डाटाबेस seeder डॉट पी एच पी। इसका भी अभी हम यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ओपन कर लेते हैं स्टूडेंट seeder डॉट पी एच पी को।
ये देखिए ये फाइल है, यहाँ पर हमारे पास अपने आप क्लास भी बन चुकी है जिसका नाम है स्टूडेंट seeder, जो एक्सटेंड कर रही है seeder क्लास को, और इसके अंदर हमारे को एक पब्लिक फंक्शन भी मिला रन नाम का। अब इसके अंदर हमारे को सबसे पहले काम क्या करना होता है, सबसे पहले हमने जो ये मॉडल की फाइल बनाई है स्टूडेंट नाम से, इसको इंक्लूड करना है। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सबसे ऊपर जाता हूँ, यहाँ पर मैं यहाँ पर यूज करूंगा, यूज, मेरे को अपनी फाइल का पूरा पाथ देना है, ऐप फोल्डर के अंदर मॉडल्स, और मॉडल के अंदर है यहाँ पर स्टूडेंट। ये देखिए मैं इस फाइल को भी आपको ओपन करके दिखाता हूँ, ये मॉडल की फाइल है। ये देखिए इस पे कैसे काम करते हैं ये हम अपनी आगे आने वाली वीडियोस में देखेंगे, मगर अभी के लिए हमारे को इसमें कुछ काम नहीं करना। ये फाइल को बस मेरे को यहाँ पर इंक्लूड कर लेना है। इसके बाद मैं यहाँ पे जाऊंगा अपने पब्लिक फंक्शन के अंदर जिसका नाम है रन, और यहाँ पर इसी क्लास को यूज करूंगा। तो हमारी क्लास का नाम है स्टूडेंट। उसके बाद मैं दो बार यहाँ पर कॉलन लगाऊंगा और उसके बाद यहाँ पे मेथड यूज करने वाला हूँ जिसका नाम है क्रिएट। क्रिएट मेथड के अंदर आकर मेरे को यहाँ पर अपनी स्क्वेयर ब्रेसेस लगा लेनी है और इसी के अंदर आकर मुझे अपना डाटा इंसर्ट करना है। तो मैं आपको एक बार माइग्रेशन की फाइल को ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए ये स्टूडेंट्स नाम का हमारे पास टेबल है, इसके अंदर हमारे को सिर्फ दो डाटा को इंक्लूड करना है, नेम और ईमेल को। जो आईडी है वो प्राइमरी की है, वो अपने आप ही ऑटो इंक्रीमेंट हो जाएगा और टाइम स्टैम्प की वैल्यू भी अपने आप आ जाएगी। बस मेरे को नेम और ईमेल की वैल्यू को सेंड करना है। तो देखिए मैं यहाँ पर आता हूँ अपनी seeder फाइल में और यहाँ पर मैं लिखूंगा सबसे पहले अपने कॉलम का नेम जिसका नाम है नेम, इसके बाद एरो ऑपरेटर, और उसके बाद मैं यहाँ पर एक वैल्यू डाल देता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर ले रहा हूँ yahoo baba. इसके बाद मुझे अपने दूसरे कॉलम की वैल्यू डालनी है जिसका नाम है ईमेल, और इसके अंदर भी मैं यहाँ पर एक ईमेल डाल देता हूँ। ये देखिए, तो ये मैंने एक डाटा यहाँ पर डाल दिया जो मुझे अपने डाटाबेस के अंदर डालना है seeder की हेल्प से, और यहाँ पर मैं इस फाइल को सेव कर लेता हूँ। अब ये फाइल जो है ये अपने आप इस डाटा को इंक्लूड नहीं करेगी, इसके लिए हमारे को यहाँ पे अपनी seeder के अंदर एक दूसरी फाइल है जिसका नाम है डाटाबेस seeder, इसको यूज करना पड़ेगा। ये देखिए जैसे मैंने इस फाइल को ओपन किया तो यहाँ पर पहले से कुछ कोड लिखा हुआ, कमेंटेड कोड है। ये एक फैक्ट्री का कोड है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं फैक्ट्री फैक्ट्री लिखा हुआ, जिसको हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। अभी के लिए मैं इसको रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर आकर मुझे बताना है कि मेरे को किस seeder फाइल को रन करना है। हो सकता है आपने बहुत सारी seeder की फाइल बना रखी हो, तो यहाँ पर आपको सब फाइलों का नाम बताना होता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखता हूँ डॉलर दिस, और उसके बाद मैं यहाँ पर एक मेथड यूज करूंगा जिसका नाम है कॉल, और कॉल मेथड के अंदर आकर मैं स्क्वेयर ब्रेसेस लूंगा और यहाँ पर आकर मुझे अपनी seeder फाइल का नाम बताना है। तो हमारी seeder फाइल का नाम आपको ऑलरेडी पता है जिसका नाम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लास का नाम है स्टूडेंट seeder.
मैं यहाँ पर आकर इसे डाल देता हूँ और इसके बाद दो बार कॉलन लगा के यहाँ पे लिखूंगा क्लास। ये देखिए, मुझे बस इतना ही काम करना है। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया। अब ये फाइल भी अपने आप रन नहीं होगी। देखिए, जो भी आपको सीडरिंग का काम करना होता है उसके लिए लास्ट में आपको एक कमांड चलानी होती है, आर्टिसन कमांड। तो देखिए, मैं यहाँ पर आया और यहाँ पर इसको क्लियर कर देता हूँ। अब यहाँ पर मैं अपनी लास्ट कमांड चलाता हूँ जिसका नाम है PHP artisan db colon seed। ये देखिए, ये कमांड क्या करेगी, ये कमांड सबसे पहले चेक करेगी डाटाबेस seeder वाली फाइल को कि उसके अंदर किस किस seeder की फाइल को रन करना है। तो उसके बाद उन सारी फाइल्स को बारी बारी रन कर देगी। मैं यहाँ पर एंटर प्रेस करता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पर एक एरर आ चुका है। यहाँ पे कह रहा है अननोन कॉलम। देखिए, मैंने एक कॉलम बाद में ऐड किया है टाइम स्टैम्प वाला, तो उसके लिए मैंने सबसे पहले इसको क्लियर करता हूँ और सबसे पहले अपनी माइग्रेशन की फाइल को दोबारा से रन करता हूँ। तो उसके लिए मैं कमांड लिखूंगा PHP artisan migrate refresh। ये देखिए, ये दोबारा से सारी माइग्रेशन की फाइल को रन कर देगी। ये देखिए, सबसे पहले इसने रोल बैक किया और उसके बाद नई माइग्रेशन की फाइल को यहाँ पे चला दिया। अब मैं दोबारा से अपनी वही कमांड चला लेता हूँ, PHP artisan db colon seed। तो यहाँ पर मैं इसे दोबारा रन करता हूँ और ये देखिए, यहाँ पर इसने हमारी जो स्टूडेंट seeder वाली फाइल को रन कर दिया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लास्ट में लिखा हुआ सबसे पहले इसने इसको रन किया और उसके बाद ये काम डन हो गया, तो इसने हमारे को उसका भी मैसेज दे दिया। क्योंकि कई बार होता है कि हमारा डाटा जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। अभी हमने सिंगल रिकॉर्ड डाला है और हो सकता है हम हज़ारों का रिकॉर्ड डाल रहे हो, तो उसमें टाइम लगता है। तो इसने कितना टाइम लिया है वो भी यहाँ पर बता देता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं 95.02 ms, ms मतलब मिली सेकेंड्स। अब इसके बाद मैं आपको PHP my admin open करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, मैंने ब्राउजर के अंदर अपना PHP my admin open कर लिया, जिसके लिए मैंने लिखा है local host slash PHP my admin. अब यहाँ पे हमारे डाटाबेस का नाम है प्रोजेक्ट डीबी, जिसको हमने अपनी पिछली तीन वीडियोस में यूज भी किया है। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे देखिए हमारे दो टेबल बन चुके हैं, स्टूडेंट्स और लाइब्रेरीज। मैं स्टूडेंट टेबल को ओपन करता हूँ और ये देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक रिकॉर्ड ऐड हो चुका है, yahoo baba, ये पूरा रिकॉर्ड यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो यहाँ पे आपने देखा कि कैसे हम अपनी seeder की क्लास बनाकर डाटा को ऐड कर सकते हैं seeder की फाइल से। अभी हमने यहाँ पर एक सिंगल रिकॉर्ड ऐड किया है। अगर मेरे को मल्टीपल रिकॉर्ड्स डालने हो तो वो मैं कैसे डालूंगा, तो उसके लिए मुझे यहाँ पर बनाना पड़ेगा एक एरे। तो देखिए मैं उसके लिए क्या करता हूँ, यहाँ पर इस पब्लिक फंक्शन के अंदर मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ स्टूडेंट्स और इसको बना देता हूँ एक एरे। और इस एरे के अंदर भी हमारे पास एक दूसरे एरेज होंगे जिसमें हमारी वैल्यूज होंगी, मतलब कि एक मल्टी डिमेंशनल एरे होगा।
ये देखिए मैंने यहाँ पर तीन बार यहाँ पर स्क्वेयर ब्रेसेस लिए, इसका मतलब है मैं तीन रिकॉर्ड्स यहाँ पे ऐड करने वाला हूँ। तो हमारे रिकॉर्ड्स कुछ इसी तरह से होंगे। मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और इसको यहाँ पर आकर ऐड कर लेता हूँ। ये देखिए हमारा एक रिकॉर्ड यही हो गया। अब मैं इसी को यहाँ से कॉपी करता हूँ। ये देखिए अब मैं यहाँ पर नेम चेंज कर देता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पर तीनों रिकॉर्ड डाल लिए, आप देख रहे हैं उनकी ईमेल्स भी यहाँ पर मैंने डाल ली हैं। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, इसके बाद मुझे एक अपना लूप चलाना है हर वैल्यू के लिए, और मैं बारी बारी सभी वैल्यूज को यहाँ पर क्रिएट मेथड की हेल्प से या फिर इंसर्ट मेथड की हेल्प से अपने डाटाबेस में सीड करूंगा। तो देखिए मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर इस काम को करने के लिए आपको मालूम है कि जब भी हमें लूप को रन करना होता है तो हम यहाँ पर फॉर ईच का लूप यूज करते हैं, तो आप उसको भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। या यहाँ पर Laravel का अपना एक मेथड आता है जिसे हम कहते हैं कलेक्ट, और उसी के सब मेथड आता है ईच, हम उसको भी यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको देखिए यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर जो ये मेरा पूरा एरे आ रहा है इसको मैं कलेक्ट मेथड के अंदर डाल देता हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब ये पूरा एरे जो है इसको मैंने अपना कलेक्ट मेथड के अंदर डाल लिया यहाँ पर। अब इसका फायदा क्या होता है, देखिए जो कलेक्ट मेथड है ये Laravel का अपना मेथड है। अगर हम इसको यूज करते हैं और इसके अंदर एरेज को डालते हैं तो Laravel हमारे को इसके साथ बहुत सारे सब मेथड्स देता है जिसको हम यूज कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूं, अगर आप इसके बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो कहां पे पढ़ेंगे। देखिए उसके लिए आपको यहाँ पे ओपन करनी है अपने ब्राउजर में Laravel वेबसाइट, और यहाँ पे चले जाना है राइट में और यहाँ पे क्लिक करना है डॉक्यूमेंटेशन। इसके अंदर आपको यहाँ पे लेफ्ट में आपको दिखेगा डिगिंग डीपर, और यहाँ पे एक टॉपिक है जिसका नाम है कलेक्शंस। ये कलेक्शन जो पूरा टॉपिक है ये कलेक्ट मेथड के ऊपर ही बना हुआ है, जहां पे आप इसके बारे में डिटेल में पढ़ सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर एक कलेक्ट मेथड है जिसके अंदर हमने एक एरे पास किया है। फिर हम इसके अंदर जैसे मैप मेथड को यूज करके भी लूप चला सकते हैं, या और भी कई मेथड आते हैं जैसे ईच वगैरह। यहाँ पे आप स्क्रॉल करके इसके बारे में डिटेल में पढ़ सकते हैं। वैसे मैं इस पे अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। यहाँ पर इसके कुछ अवेलेबल मेथड्स आते हैं। अगर आप कलेक्ट मेथड को यूज करते हैं एरेज के लिए तो यहाँ पर इन वाले मेथड्स को भी यूज कर सकते हैं। ये बहुत सारे मेथड्स हैं जिसके बारे में आप देख सकते हैं। जैसे ऑल एक मेथड है जो सारी डिटेल दे देता है कि एरे के अंदर कौन कौन सी वैल्यूज हैं। कंबाइन है जिसके बारे में हम अपनी पिछली वीडियोस में देख भी चुके हैं। लूप के लिए भी यहाँ पर अलग अलग मेथड्स आते हैं, जैसे है मैप, ईच, जिसको हम यूज करने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पर एक ईच मेथड भी है। ये देखिए यहाँ पर ये हमारा एरे था जिसको हमने कलेक्ट मेथड के अंदर डाल दिया, मतलब कि कलेक्ट फंक्शन के अंदर। अब मैं इस ईच मेथड को यूज करके भी लूप चला सकता हूँ।
तो ये मैं यहाँ पर एडिटर में आके अपने स्टूडेंट्स वाले वेरिएबल के लिए एक लूप चलाऊंगा जो कि ईच मेथड होगा। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले मुझे अपने वेरिएबल का नाम बताना है। तो हमारे वेरिएबल का नाम है स्टूडेंट्स, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टूडेंट्स। तो इसी को मैं यहाँ पे लिखूंगा। उसके बाद एरो ऑपरेटर, और यहाँ पे मैं इसका सब मेथड यूज कर सकता हूँ जिसका नाम है ईच। ये Laravel का अपना मेथड है जो बेसिकली लूप चलाने के काम में आता है, और इसके अंदर मेरे को यहाँ पे पास करना होता है एक फंक्शन। देखिए जिन्होंने जावास्क्रिप्ट कर रखी होगी उनको पता होगा कि वहां पर भी ऐसा मेथड होता है जिसका नाम होता है मैप। उसमें भी हम ऐसे ही लिखते हैं। तो इसमें क्या है कि अगर हम फॉर ईच यूज करते हैं पीएचपी का फंक्शन तो उसमें हमें ज्यादा लिखना होता है, मगर इसमें हमारा काम और छोटा हो जाता है। अब हमें इस फंक्शन के अंदर एक वेरिएबल भी लेना पड़ेगा, जैसे मैं यहाँ पे ले लेता हूँ स्टूडेंट। देखिए जो ये मेथड है ये स्टूडेंट्स नाम के वेरिएबल के लिए, जो हमारा ये वेरिएबल है इसके लिए रन होगा और इसकी हर वैल्यू के लिए रन होगा, पहले इसके लिए, फिर इसके लिए और फिर लास्ट वाली थर्ड वैल्यू के लिए। और ये बारी बारी वैल्यूज जो हैं इस वाले वेरिएबल के अंदर पास होती रहेंगी जिसका नाम है स्टूडेंट। बाहर है स्टूडेंट्स और अंदर है स्टूडेंट। और इसके अंदर आकर जैसे मैंने यहाँ पर क्रिएट मेथड यूज किया था, तो यहाँ पर हम दूसरा मेथड भी यूज कर सकते हैं, मैं उसको भी आपको दिखा देता हूँ। उसके लिए मैं अपनी क्लास को यूज करूंगा स्टूडेंट, दो बार कॉलन, और मुझे डाटाबेस में क्या करना है इस टेबल में, मेरे को इसके अंदर इंसर्ट करना है। और इंसर्ट क्या करना है, स्टूडेंट नाम की वेरिएबल की वैल्यू को। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब नीचे वाले कोड को मैं कमेंट कर देता हूँ क्योंकि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अब क्या होगा, सबसे पहले इसको एक वेरिएबल मिलेगा और उसमें मैंने कलेक्ट मेथड यूज़ किया हुआ जिसके अंदर हमारा एरे है। अब यहाँ पर मैंने क्या किया, स्टूडेंट्स की हर वैल्यू के लिए ईच मेथड को यूज़ किया है। ईच मेथड लूप की तरह ही काम करता है, ये बारी बारी रन होगा एरे की हर वैल्यू के लिए और हर वैल्यू इस वाले वेरिएबल में पास होती रहेगी, जिसको मैं इंसर्ट मेथड की हेल्प से अपने डाटाबेस के टेबल के अंदर इंसर्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पे टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं दोबारा से अपनी आर्टिसन की कमांड चलाऊंगा। देखिए हमने सबसे पहले ये वाली कमांड चलाई थी अपनी seeder की फाइल को रन करने के लिए, मगर हमारा ऑलरेडी उसमें एक डाटा पड़ा हुआ है, तो मैं चाहता हूं कि वो वाला डाटा रिमूव हो जाए और दोबारा से ये जो मैंने नए तीन रिकॉर्ड्स डाले हैं वो भी ऐड हो जाएं। तो उसके लिए हमारे को एक दूसरी कमांड चलानी पड़ेगी, PHP artisan migrate, और उसके बाद कॉलन लगा के फ्रेश। ये कमांड के बारे में हम अपनी पिछली दो वीडियोस में देख चुके हैं। ये कमांड क्या करती है, दोबारा से सारी माइग्रेशन की फाइल को रन करती है, मतलब कि दोबारा से टेबल को क्रिएट करेगी और उसके बाद मुझे अपनी जो मैंने तीन वैल्यूज अपने एरे में ली हैं उनको भी सीड करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर फ्लैग पास करूंगा हाइफन हाइफन सीड। ये देखिए, तो ये कमांड जो है ये बेसिकली हमारे दो काम करेगी। सबसे पहले हमारे सारी माइग्रेशन को दोबारा से रन करेगी और उसके बाद जितनी भी seeder की फाइल होंगी उनको भी रन करेगी।
ये देखिए, सबसे पहले इसने क्या किया, सारे टेबल्स को रिमूव कर दिया, मतलब कि ड्रॉप कर दिया। उसके बाद इसने दोबारा से माइग्रेशन की फाइल को रन किया। मैंने जो फाइल्स बना रखी थी उन तीनों फाइल्स को यहाँ पर इसने रन किया और उसके बाद जो भी हमारा सीडिंग का काम था उसको भी कंप्लीट कर दिया। अब इसके बाद मैं आपको P H P my admin open करके दिखाता हूँ। ये देखिए, मैं यहाँ पर आ गया और मैंने यहाँ पर ब्राउज पे क्लिक किया और ये देखिए यहाँ पर तीन रिकॉर्ड्स आ चुके हैं। जैसे मैंने डाले थे जिस सीक्वेंस में, बिल्कुल उसी सीक्वेंस में ये तीनों रिकॉर्ड्स यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम एरेज बनाकर अपने मल्टीपल रिकॉर्ड को यहाँ से seeder की हेल्प से अपने डाटाबेस की फाइल में ऐड कर सकते हैं। और जो मैंने यहाँ पर कलेक्ट मेथड यूज किया है, इसको यूज करना जरूरी नहीं है, जैसे हम पीएचपी में करते थे वैसे भी कर सकते हैं, नॉर्मल एरे बनाकर और उसके बाद यहाँ पर फॉर ईच लूप को यूज करके भी ये काम कर सकते हैं। उसके अंदर भी हम इस तरह की कमांड को पास कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और भी बताना चाहता हूँ। देखिए, अभी हम हर डाटा को देखने के लिए बार-बार अपने ब्राउजर में चेक कर रहे हैं PHP my admin को ओपन करके। वो काम हम अपना VS Code के अंदर भी कर सकते हैं। उसके लिए हमारे पास यहाँ पे एक एक्सटेंशन आती है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं जाऊँगा एक्सटेंशंस में, मैंने एक एक्सटेंशन एक इंस्टॉल कर रखी है जिसका नाम है MySQL। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये देखिए MySQL। इसके डेवलपर का नाम है वाइजन चैन, ये एक चाइनीज डेवलपर है। ये एक्सटेंशन जो है काफ़ी अच्छी एक्सटेंशन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो टेबल्स हैं वो हमारे यहीं पर ओपन हो जाएंगे VS Code के अंदर ही। यहाँ से हम कनेक्शन बना सकते हैं। यहाँ पे सारा सीक्वेंस समझा रखा है और ये हमारे टेबल्स कुछ इस तरह से ओपन हो जाते हैं, जिसमें हम अपनी सीक्वल की कमांड भी रन कर सकते हैं। सारा आपको यहाँ से पिक्चर से क्लियर हो जाएगा। इस एक्सटेंशन का जो पूरा यूज़ है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, जैसे आप इसे इंस्टॉल करेंगे यहाँ पर एक आइकन आ जाएगा जो डाटाबेस का आइकन है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। देखिए, फर्स्ट टाइम आपको इस पे प्लस पे क्लिक करके अपना कनेक्शन बनाना पड़ेगा। मैंने कनेक्शन ऑलरेडी बना रखा है कि आप देख रहे हैं लोकल होस्ट। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे जितने भी टेबल्स हैं डाटाबेस के अंदर उन सभी के नेम यहाँ पर दिख रहे हैं। मगर अभी हम काम कर रहे हैं प्रोजेक्ट डीबी पर। मैं इसको ओपन करता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर ये दिखा रहा है मैंने चार टेबल्स बना के रखे हैं। बेसिकली दो ही बनाए हैं, स्टूडेंट्स और लाइब्रेरी, दो माइग्रेशन और जो ये पर्सनल नाम का हमारे पास टेबल है ये Laravel ने अपने आप क्रिएट किया है। तो मैं यहाँ पर स्टूडेंट टेबल को ओपन करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, यहाँ पर भी हमारे तीनों रिकॉर्ड्स आपको दिख रहे हैं। यहाँ पर ऊपर सीक्वल की कमांड भी लिखी आ रही है। आप यहाँ पर कमांड को चेंज करके भी अपने रिजल्ट देख सकते हैं। जो भी आप यहाँ पे कमांड लिखेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको एग्जीक्यूट का बटन को प्ले करना है और यहाँ पर आपका सारा रिकॉर्ड डिस्प्ले हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आप चेक कर सकते हैं। अब इसके बाद मैं आपको यहीं पर चेक कराऊंगा।
अब यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको एक छोटी सी बात और बता देता हूँ। ये देखिए, जो हमारी ये डाटाबेस seeder नाम की फाइल है, मैंने आपको बताया कि हम जितने भी seeder की फाइल्स को बनाते हैं उसको यहाँ पर कॉल करते हैं। तो देखिए, मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक seeder की फाइल और भी बनाई है, मैंने अभी बनाई नहीं है, जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ। तो उसको यहाँ पर डिक्लेयर कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको यहाँ पे लगाना है कॉमा, और मान लीजिए हमारी नई फाइल का नाम है यूजर seeder. ये देखिए, अभी यहाँ पर एरर आ रहा है क्योंकि इस नाम की कोई फाइल मैंने बनाई नहीं है। उसके बाद आपको ऐसे लिख देना है क्लास। तो इस तरह आप यहाँ पर कोमा लगा लगा कर जितनी भी आपने seeders की फाइल बनाई होंगी वो सारी कॉल्स हो जाएंगी एक ही बारी में। और अगर आप सिर्फ पर्टिकुलर एक ही फाइल को रन करना चाहते हैं, मान लीजिए अभी मेरी दो फाइल हैं यहाँ पर और सिर्फ आप यूजर seeder नाम की फाइल को ही सिर्फ सीड करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पे आर्टिसन की एक स्पेशल कमांड आती है। मैं उसके बारे में भी आपको बता देता हूँ। मैंने यहाँ पे टर्मिनल ओपन कर लिया और यहाँ पर मैं कमांड लिखता हूँ जैसे P H P artisan D B colon seed, इतना तो मुझे लिखना ही है। इसके बाद मुझे अपना फ्लैग पास करना है। मैं यहाँ पे लिखूंगा क्लास और क्लास के बाद इक्वल्स टू देकर मुझे अपनी seeder वाली फाइल को बताना है कि जिसको मैं यूज करना चाहता हूँ। तो हमारी फाइल का नाम है जैसे यूजर seeder. ये देखिए, तो इस तरह आप पर्टिकुलर एक ही seeder की फाइल को भी रन कर सकते हैं अगर आपने सारी seeder की फाइल को रन नहीं करना है। तो अभी तो मैंने इस नाम की कोई फाइल बनाई नहीं है, तो इस कमांड को अभी मैं रिमूव कर देता हूं और यहां पर आकर कंट्रोल जेड। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूं, जैसे कि अभी हमने देखा यहां पर हमने एक एरे बनाया था, मगर इस एरे में अभी हमने सिर्फ तीन ही वैल्यूज दी हैं। अगर मान लीजिए यहाँ पर हजारों वैल्यूज हमें डालनी हो तो ये फाइल जो है बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगी और हैवी भी हो जाएगी। तो उस केस के लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम एक एक्सटर्नल जेएस की फाइल बनाते हैं और उसको यहाँ पर इंक्लूड कर लेते हैं। तो वो सारा काम कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पर जाएंगे अपने फाइल एक्सप्लोरर में और यहाँ पर डाटाबेस का जो मेरा फोल्डर है इसके अंदर मैं एक फोल्डर और क्रिएट कर लेता हूँ और उसका नाम मैं रख देता हूँ जेसन, जिसमें मैं सारी जेसन की फाइल को स्टोर कर सकता हूँ। और इसके अंदर मैं एक फाइल भी बना लेता हूँ जिसका नाम मैं जैसे रख रहा हूँ स्टूडेंट्स डॉट जेसन। ये देखिए, ये नाम में ऐसा कोई जरूरी नहीं कि डाटाबेस का नाम आना चाहिए, आप जैसा मर्जी नाम रखना चाहें वो रख सकते हैं। अब इस फाइल के अंदर ही आकर मैं अपने सारे डाटा को प्लेस कर दूंगा। तो देखिए, सबसे पहले मैं यहां पर लेता हूं स्क्वेयर ब्रेसेस। अगर आपने हमारा जेसन का कोर्स देख रखा है पीएचपी के साथ तो आपको मालूम होगा कि जेसन का फॉर्मेट कैसे होता है। उसमें बाहर में होती हैं स्क्वेयर ब्रेसेस और अंदर आती हैं करली ब्रेसेस। तो जितने भी हमारे पास अंदर का डाटा आएगा वो आएगा सारा करली ब्रेसेस में। तो देखिए, जैसे अभी हमारे पास एक की थी जिसका नाम था नेम और उसके साथ ईमेल। तो इसी तरह मैं अपने सारे रिकॉर्ड को यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ।
ये देखिए, यहाँ पर ये मैंने जेसन की फाइल में सारा रिकॉर्ड एंटर कर लिया है। सबसे पहले मैंने लगाई स्क्वेयर ब्रेसेस, उसके बाद करली ब्रेसेस के अंदर इस तरह से कोड दिया है। जो ये की है इसको भी इन्वर्टेड कोट्स के अंदर देना है और उसकी वैल्यूज को भी। अगर वो स्ट्रिंग वैल्यूज हैं तो इन्वर्टेड कोट्स के अंदर आएंगी और अगर इंटीजर वैल्यू होगी तो वो विदाउट इन्वर्टेड कोट्स आएगी। तो इस तरह मैंने यहाँ पर तीन रिकॉर्ड यहाँ पे ऐड कर लिए। इस फाइल को मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ। अब इसी फाइल को मैं अपने स्टूडेंट seeder वाली फाइल के अंदर यूज करूंगा। तो अभी मैं क्या कर रहा था, यहाँ पर इस तरह से कोड कर रहा था। अब इस तरह से कोड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो इसको मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर अपना एक नया वेरिएबल बनाता हूँ जिसका नाम मैं रखूंगा जेसन। और जेसन की फाइल को यहाँ पर लोड करने के लिए हमारे पास यहाँ पे एक क्लास आती है जिसको हम कहते हैं फाइल। देखिए, जैसे आप फाइल लिखेंगे तभी आपको यहाँ पर एक चीज दिखेगी, एल्यूमिनेट सपोर्ट फैसेट्स। आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये क्या करेगा, यहाँ पर इसको इंक्लूड कर लेगा, क्योंकि ये क्लास है और मेरे को इसे यूज करना है। तो यहाँ पर अब मैं इसे यूज कर सकता हूँ। तो अब इसका एक इनबिल्ट मेथड आता है जिसको हम कहते हैं गेट। तो उसके लिए मेरे को दो बार कॉलन लगाना और लिखना है गेट, और गेट के अंदर मैं यहाँ पर दूंगा पाथ की फाइल कहाँ से लोड करनी है। तो मैं लिखूंगा पाथ कॉलन और सिंगल कोट्स के अंदर मैं यहाँ पे अपने पाथ दूंगा कि कहाँ पर ये फाइल पड़ी है। तो आप जानते हैं कि यहाँ पर डाटाबेस का फोल्डर है, उसके अंदर जेसन का फोल्डर और उसके अंदर हमारी ये फाइल है। तो उसी को मैं यहाँ पे दे देता हूँ। ये देखिए, तो देखिए मैंने फाइल क्लास को यूज़ किया, उसका गेट मेथड, और यहाँ पे दे दिया पाथ जिसके अंदर मैंने ये लिख दिया। ये पाथ लिखना जो है ये ऑप्शनल है, इसको आप हटा भी सकते हो, मगर मैं इसको इसलिए दे रहा हूँ कि जिससे आपको पता लग जाए कि ये क्या चीज़ है। ये है पाथ। अब जो भी हमारे पास यहाँ पे जेसन का रिकॉर्ड आया वो जेसन फॉर्मेट है, तो उसको मेरे को यहाँ पे डिकोड भी करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक वेरिएबल और ले लेता हूँ जिसका नाम मैं ले रहा हूँ स्टूडेंट्स, और यहाँ पर मैं पीएचपी का फंक्शन यूज करूंगा जिसका नाम है जेसन डिकोड। ये देखिए जेसन अंडरस्कोर डिकोड, और यहाँ पे अपना वेरिएबल पास कर दूंगा जेसन। अब ये जेसन डिकोड बेसिकली करता क्या है, ये करेगा जेसन को कन्वर्ट कर देगा एरे में। तो इसने एरे को कन्वर्ट करके हमारे स्टूडेंट्स नाम का जो वेरिएबल है उसको एरे बना दिया और उसके अंदर सारी वैल्यूज आ जाएंगी एरे में। तो जैसा कि अभी हम पहले देख रहे थे कि हमने एरे को भी एक फंक्शन के अंदर डाल दिया था जिसका नाम था कलेक्ट, तो इसको भी हम कलेक्ट नाम के मेथड के अंदर डाल लेते हैं। ये देखिए, ये कलेक्ट मेथड के अंदर डालना जरूरी नहीं है, मगर मैंने इसको इसलिए डाला है क्योंकि मैं यहाँ पर Laravel के जो इसके सब मेथड्स हैं कलेक्शन के, उसको मैं यूज करना चाहता हूँ। जैसे कि अभी मैंने आपको दिखाया भी था कि Laravel की वेबसाइट के अंदर बहुत सारे यहाँ पर मेथड्स आते हैं कलेक्ट के लिए, उसी को मैं यूज करना चाहता हूँ। जैसे उसमें से एक है ईच। अब इतना काम करने के बाद हमें करना क्या है, हमारे को ये स्टूडेंट्स नाम के जो हमारे पास वेरिएबल आ चुका है, इसकी हर वैल्यू के लिए हमने ये लूप चलाया।
और इसके अंदर हम यहाँ पर अपने डाटा को इंसर्ट करेंगे। तो देखिए अब हम यहाँ पर इस कमांड को नहीं चलाएंगे, इसकी जगह हम चलाएंगे क्रिएट कमांड को। ऐसा क्यों? देखिए जो ये यहाँ पर ये इंसर्ट कमांड है, ये Laravel का एक मेथड होता है जिसे हम कहते हैं एलोक्वेंट। ये उसका तरीका नहीं है, उसका तरीका है क्रिएट, तो हमें उसी को यूज करना पड़ेगा। जब भी हम जेसन के डाटा के साथ काम करते हैं तो हम इसी मेथड को यूज करेंगे। तो इसको मैं यहाँ से कट करके इधर डाल लेता हूँ और इसको अनकमेंट कर देता हूँ। और मेरे को हर बार डाटा चेंज भी करना है तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कीज तो सेम ही रहेंगी, नेम और ईमेल, मगर यहाँ पे वैल्यू चेंज हो जाएंगी। अब यहाँ की जो वैल्यू है वो आ रही है हमारे पास इस वेरिएबल में जिसका नाम है स्टूडेंट, और स्टूडेंट के अंदर हमारे पास यहाँ पे एक कॉलम है जिसका नाम है नेम, तो मैं उसी को यूज कर लूंगा। बिल्कुल इसी तरह से मैं इसको कॉपी करके ईमेल के लिए भी बना लेता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ ईमेल। ये देखिए यहाँ पे हमारा काम कंप्लीट हो गया। सबसे पहले मैंने यहाँ पर जेसन की फाइल को लोड किया, फिर मैंने उसको डिकोड किया यहाँ पर, और जो भी डिकोड करके आया उसको मैंने कलेक्ट मेथड के अंदर पास कर दिया। उसके बाद मैंने यहाँ पर ईच लूप चलाया जो बारी बारी हर वैल्यू के लिए रन होगा, और यहाँ पर हमारी सारी वैल्यूज जो हैं डाटाबेस के अंदर एंटर हो जाएंगी। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया, टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे अपनी कमांड चलाने वाला हूँ PHP artisan migrate fresh और उसके बाद सीड। ये देखिए इसने पहले सारे टेबल्स को डिलीट किया और दोबारा से माइग्रेशन की फाइल को रन करके सीडिंग का काम भी कंप्लीट कर दिया। मैं इसके बाद आपको टेबल चेक करा देता हूँ। ये देखिए हमारा टेबल है, मैं यहाँ पर इसे रिफ्रेश करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर तीनों रिकॉर्ड जो हैं दोबारा से आ चुके हैं। अब ये रिकॉर्ड्स कहाँ से आ रहे हैं? ये आ रहे हैं जेसन की फाइल से। ये देखिए ये हमारी जेसन की फाइल है। अब इसमें मान लीजिए हमारे पास हजारों रिकॉर्ड हो तो हमें कोई चक्कर नहीं है, क्योंकि ये जेसन की फाइल में पड़े हैं। जो जेसन की फाइल होती है वो बहुत ही लाइट वेट होती है और बहुत फास्ट काम करती है। अब मान लीजिए मेरे को एक रिकॉर्ड और डालना है तो मैं इसी को कॉपी करके यहाँ पे डाल लेता हूँ और यहाँ पे नेम चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने नाम ले लिया शाहिद कपूर, यहाँ पे ईमेल भी चेंज कर देता हूँ। ये देखिए तो मेरे पास अब चार रिकॉर्ड्स हो चुके हैं। मैं फाइल को सेव करता हूँ, टर्मिनल को ओपन, और यहाँ पे अपनी यही कमांड चलाऊंगा PHP artisan migrate fresh seed। ये देखिए मैं टेबल को दोबारा से ओपन करता हूँ, स्टूडेंट टेबल को यहाँ पर प्ले करता हूँ। ये देखिए अब यहाँ पे लास्ट रिकॉर्ड भी आ गया, शाहिद कपूर। अब इसके बाद मैं आपको एक ज़रूरी बात और बताता हूँ। देखिए जब भी हम यहाँ पर जो भी हमने टेबल क्रिएट किया है, देखिए हमारे टेबल का नाम है यहाँ पर स्टूडेंट, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए जब भी हम इस टेबल को क्रिएट कर रहे हैं और हम यहाँ पर जो भी इसके अंदर डाटा आएगा क्रिएट मेथड की हेल्प से शो करना चाहते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर किया भी है, क्रिएट मेथड को यूज़ किया है। तो इसके लिए हमारे को एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है, जब भी हम टेबल बना रहे होंगे हमें वहाँ पर टाइम स्टैम्प नाम का अपना कॉलम जरूर बनाना है, क्योंकि जो क्रिएटर मेथड है जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो इसको दो कॉलम की वैल्यूज और पास करनी होती हैं, जो होती हैं टाइम स्टैम्प की, जो हमारे पास दो कॉलम बनते हैं क्रिएटेड एट और अपडेटेड एट, तो उनके लिए भी हमारे को यहाँ पे वैल्यूज डालनी होती हैं। अगर हम नहीं भी डालेंगे तो उसमें जीरो आ जाएगा, उसका कोई चक्कर नहीं है। मगर जैसे कि हम पुराना मेथड यूज कर रहे थे insert student colon colon insert, तो उसके लिए टाइम स्टैम्प वाले कॉलम की कोई ज़रूरत नहीं होती है, तो वो ऑप्शनल है, अगर आप देना चाहते हो तो भी ठीक, नहीं दोगे तो भी ठीक है। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि अगर हमने यहाँ पर अभी जैसे हम डाटा डाल रहे थे वो एक तरीके से यहाँ पर हमारा ओरिजिनल डाटा सा दिख रहा था जो हमें अपनी वेबसाइट में यूज़ करना है। मगर अगर मेरे को यहाँ पर जस्ट टेस्टिंग करनी है, मैं डेवलपमेंट फेज में हूँ और मेरे को जस्ट यहाँ पर एक फेक डाटा चाहिए, तो उसको भी मैं यहाँ पर seeder की हेल्प से डाल सकता हूँ। तो वो कैसे डालेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए मैं इस कॉलम को यहाँ से कोड को कॉपी कर लेता हूँ और ये जितना भी मैंने कोड किया है इसको मैं कमेंट कर देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये फंक्शन के अंदर जहां मेरा रन फंक्शन है इसके अंदर मैं आके इसी क्लास को यूज करूंगा और क्रिएट मेथड को। अब मेरे को फेक डाटा डालना है, तो देखिए फेक डाटा डालने के लिए हमारे पास यहाँ पे Laravel के अंदर एक हेल्पर फंक्शन आता है जिसको हम कहते हैं फेक। तो उसको यूज करके आप किसी भी तरीके का डाटा डाल सकते हैं। मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। देखिए जहां हम अभी ये वाला डाटा डाल रहे थे, अब हम ऐसे नहीं लिखेंगे, सबसे पहले हम फेक फंक्शन को यूज करेंगे। ये देखिए, इसके लिए आपको किसी क्लास को यहाँ पे इंक्लूड करने की जरूरत नहीं होती है, सीधा बस आप इस फंक्शन को यूज कर सकते हैं। और इसी फंक्शन के कुछ सब मेथड्स भी आते हैं, जैसे अगर आपने नेम डालना है फेक नेम, तो आप उसके लिए यहाँ पर एरो ऑपरेटर लेके लिख देंगे नेम। ये देखिए, बिल्कुल इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ और ईमेल के लिए मैं यहाँ पे लिख दूंगा ईमेल। ये देखिए, अगर आप इसे यूनिक बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर यूनिक भी पास कर सकते हैं, कुछ इस तरह से। तो जो भी ईमेल आएगी वो यूनिक भी होगी। तो ये नेम और ईमेल जो है ये फेक मेथड की अपने मेथड्स हैं, इसमें और भी बहुत सारे मेथड्स आते हैं, मैं अभी आपको चेक कराऊंगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर फाइल को सेव किया, टर्मिनल को ओपन किया, क्लियर कर लेता हूँ और अपनी कमांड चलाऊंगा P H P artisan migrate fresh hyphen hyphen seed. ये देखिए, मैं यहाँ पर आया अपने टेबल में और यहाँ पर एग्जीक्यूट करता हूँ कमांड को, और ये देखिए यहाँ पर एक नया रिकॉर्ड आ चुका है। ये नेम मैंने नहीं डाला, ये फेक मेथड का अपना नेम है जो भी उसने यहाँ पर डाल दिया। एक फेक ईमेल भी डाल दी यहाँ पर, आप देख सकते हो। इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ। ये देखिए, अगर मैं बहुत सारे रिकॉर्ड डालना चाहता हूँ वो भी डाल सकता हूँ। उसके लिए आपको ये जो हमारा ये पूरा क्रिएट का मेथड है इसको लूप के अंदर डालना होगा। तो देखिए, सबसे पहले मैं एक लूप क्रिएट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं फॉर का एक लूप बना रहा हूँ।
ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे इनिशियलाइज कर लिया वन पे, ये लूप दस बार चलेगा और यहाँ पर इंक्रीमेंट भी किया हुआ। अब ये जितना भी कोड है मैं इसको कट करके इस लूप के अंदर डाल लेता हूँ। ये देखिए अब क्या होगा, ये लूप दस बार चलेगा और दस बार फेक नेम और ईमेल्स आ जाएंगे। मैंने फाइल को सेव किया, यहाँ पे अपनी कमांड चला लेता हूँ आर्टिसन की। अब इसके बाद मैं आके यहाँ पर अपने स्टूडेंट्स टेबल पे आता हूँ और यहाँ पे एग्जीक्यूट करता हूँ और ये देखिए यहाँ पर दस रिकॉर्ड्स आ चुके हैं, आप देख रहे हैं। और नेम भी आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये फेक नेम आ चुके हैं और फेक ईमेल्स आ चुकी हैं। तो जिस तरह मैंने यहाँ पर नेम और ईमेल लिए हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं फेक के मेथड यूज़ किए नेम और ईमेल, इस तरह और भी बहुत सारे मेथड्स आते हैं, ये आप खुद भी पढ़ सकते हैं। मैं आपको इसकी वेबसाइट दिखा देता हूँ। तो देखिए इसके लिए आपको आना है अपने गूगल पे और यहाँ पर सर्च करना है फेकर पीएचपी गिटहब। देखिए जैसे आप ये सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको एक साइट मिलेगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं फेकर पीएचपी, ये मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये वेबसाइट आपके सामने यहाँ पर ओपन हो चुकी है। देखिए जो ये लाइब्रेरी है जिसको हम पैकेज भी बोलते हैं, ये Laravel के अंदर अपने आप बाय डिफॉल्ट इंक्लूड होता है। अगर आप Laravel से हट के अपना कोई पीएचपी में काम कर रहे हैं तो उसके अंदर भी इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इसकी कंपोजर की कमांड भी आती है और इसको यूज़ करने के अलग अलग मेथड्स भी यहाँ पे दिखाए हुए हैं। जैसे अभी हमने यूज़ किया था नेम, ईमेल, तो इस तरह की इसने एक फेक ईमेल दे दी थी। अगर हम टेक्स्ट यूज़ करेंगे तो उसमें ये डमी टेक्स्ट भी डाल देगा, जैसे हमारा लॉरल सम होता है बिल्कुल वैसे ही। यहाँ पर इसमें अलग अलग तरीके दिखा रखे हैं, आप इसे पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर अवेलेबल फॉर्मेट्स भी हैं, मतलब कि इसमें कौन कौन से फॉर्मेट्स आते हैं उसको भी आप देख सकते हैं। जैसे है टाइटल, टाइटल मेल, यहाँ पे ऐसे आ जाएगा मिस्टर मिसेज वगैरह लिखा हुआ, और लास्ट नेम फर्स्ट नेम, इस तरह से सिटी के नेम वगैरह भी आप यहाँ से देख सकते हैं, कंट्री वगैरह। ये सब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में यूज़ करके दिखाऊंगा, जहाँ पे हम फैक्ट्री का काम करेंगे, क्योंकि फैक्ट्री के अंदर ही हम यहाँ पर फेक डाटा डालते हैं। सीडर्स के लिए हम यहाँ पर फेक डाटा यूज़ नहीं करते हैं। इसमें और भी बहुत सारे फॉर्मेट्स हैं, आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। टेक्स्ट से रिलेटेड फॉर्मेट्स, पैराग्राफ नंबर से रिलेटेड, डेट और टाइम से रिलेटेड बहुत सारे फॉर्मेट्स हैं जिसको हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा वीडियो का एंड हो चुका है। अब यहाँ पर मैं आपको जाते हुए एक बार दोबारा से बता देता हूँ कि जो भी सीडर्स में हम काम करते हैं उसके लिए आर्टिसन की जोन जोन सी कमांड्स आती हैं वो कौन कौन सी हैं। तो देखिए जब भी हमें एक सीडर की फाइल बनानी है तो उसके लिए हमारे पास आर्टिसन की कमांड आती है P H P artisan make colon seeder और उसके बाद सीडर की फाइल का नाम। देखिए सीडर की फाइल का नाम भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे जो भी हमारा मॉडल का नेम होगा, जो भी हमारे डाटाबेस की फाइल का नाम है वही नाम आपको रखना है, बस एस नहीं लगाना, और उसके बाद सीडर।
ऐसा करने से हमारी seeder की फाइल क्रिएट हो जाएगी। अब जब भी आप अपनी seeder की फाइल के अंदर काम कर लेते हैं और उसको डाटाबेस में सेव करना है तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे कमांड आती है P H P artisan D B colon seed. और मान लीजिए अगर आपने बहुत सारे seeders की फाइल बना रखी है और उसमें से सिर्फ पर्टिकुलर किसी एक seeder की फाइल को आप रन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमारे पास कमांड आती है P H P artisan colon D B और उसके बाद आपको यहाँ पे फ्लैग पास करना पड़ेगा hyphen hyphen class equals to और जोन सी भी आपकी seeder की फाइल है। तो ऐसा करने से सिर्फ वो ही seeder की फाइल रन होगी। और ये जितनी भी seeder की कमांड्स होती हैं जो सीड करती हैं बेसिकली, ये हमारी लोकल सर्वर पे तो प्रॉपरली चलती हैं, मगर जब हम अपनी वेबसाइट को प्रोडक्शन सर्वर पे डाल देते हैं तो प्रोडक्शन सर्वर पे ये वाली कमांड्स नहीं चलती हैं, तो इसको फोर्सफुली चलाना पड़ता है। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे एक फ्लैग आता है। देखिए सबसे पहले आप लिखेंगे P H P artisan D B colon seed और उसके बाद फ्लैग देंगे हाइफन हाइफन फोर्स। तो जो भी हमारी seeder की फाइल्स होंगी वो फोर्सफुली रन हो जाएंगी। और अगर आप फोर्सफुली रन करना चाहते हैं और वो भी पर्टिकुलर किसी एक फाइल को, तो उसके लिए भी हमारे पास कमांड आती है। ये देखिए इसमें भी वैसे लिखना P H P artisan D B colon seed, उसके बाद फ्लैग पास करेंगे हाइफन हाइफन क्लास और क्लास का नाम, और उसके बाद स्पेस देके फिर से फ्लैग पास करेंगे हाइफन हाइफन फोर्स। तो इस तरह हमारी पर्टिकुलर जोन सी भी seeder की फाइल है सिर्फ वही फोर्सफुली रन होगी। तो इस वीडियो में हमने देखा seeders कैसे काम करते हैं। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे हम फेक डाटा को एंटर करते हैं अपनी फैक्ट्री फॉर्मेट से। तो उस वीडियो को भी देखना मत भूलिए।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.